और किस तरह से जातिगत गालियां देके धमकी दे रहा है, जान से मारने की धमकी दे रहा है। तुम मेरा साथ दो हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा, ये इसीलिए तो बनाना चाह रहे थे हिंदू राष्ट्र। रामराज, रामराज तो बहुत खतरनाक है भाई, हम भीमराज में ठीक है। शोषण पीड़ित पे मानव द्वारा मानव के शोषण पे आधारित उस मनुस्मृति वाले हिंदू राष्ट्र पे रामराज पे जाएंगे। तुम कौन होते हो न्याय करने वाले? ये इसी तरह का तो हिंदू राष्ट्र लाना चाहते हैं। शूद्रों को ना बोलने का अधिकार है, ना जीने का अधिकार है, ना उनको पानी पीने का अधिकार है, ना शिक्षा का अधिकार है, कोई अधिकार नहीं, सिर्फ गुलाम। आपकी कोई हैसियत नहीं है कि आप किसी को मिट्टी में मिला दें। आपका इतना भर काम है कि आप झूठे केस बना के जेल में तो डाल सकते हो, मगर न्यायालय हमारे बैठे हैं। तो इसलिए हमें इस अपने लोकतंत्र को, अपने संविधान को और अपने भीम राष्ट्र को बचाना होगा।
सर, धीरेंद्र शास्त्री के भाई पर SC/ST का मुकदमा दर्ज हो गया, लेकिन अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है। सर, क्या कहेंगे इसके लिए?
देखिए, जो सरकार उनकी अपनी है, उनके नेता मंत्री वहाँ जा कर के मध्य प्रदेश के वहाँ पर शीश नवाते हैं। और ये बड़ा दुर्भाग्य है इस देश का कि हमारे जितने भी नेता राजनेता हैं वो तमाम लोग इन चंगुलों में इनके, चाहे आसाराम बापू हो, चाहे वो अपना राम रहीम हो, चाहे दूसरे संत हो, जो पहले तो इनके पास भीड़ देख करके वोट लेने के लिए इनके पास जा करके सर नवाते हैं, उनकी तारीफें करते हैं, लेकिन जब वो पकड़े जाते हैं तो फिर ऐसे दुड़की हो जाते हैं जैसे गधे के सर से सींग। और अभी ये जो अभी अभी घटना हुई है धीरेंद्र शास्त्री के, बिल्कुल पूरी पब्लिक ने, दुनिया ने देखा, वो लाइव देखा कि किस तरह से वो तमंचा निकाल करके बिल्कुल गैर कानूनी तरीके से गुंडे की तरह वो हवा में लहरा रहा है, कैसे सिगरेट उसके मुंह में लगी है, मतलब फिल्मी एक्टरों को भी फेल कर दिया, और किस तरह से जातिगत गालियां देके धमकी दे रहा है, जान से मारने की धमकी दे रहा है, और उसके बावजूद भी वो आदमी अभी तक, जबकि खाली SC/ST act नहीं लगा है, उसके ऊपर गैर कानूनी तरीके से वो वेपन को पब्लिक में लहराने का, उसको रखने का वो भी केस लगा है। उसके ऊपर ये भी केस लगा है कि उसको जान से मारने की, वहाँ के लोगों को धमकी देने की, वो भी लगे हैं। तो उसके बावजूद भी अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है। तो इसका मतलब ये कि जो एक तरफा कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो इनके अपोजिशन में है, अगर वो कुछ कह भी देते हैं, गाना भी गा देते हैं, इनसे सवाल भी पूछ लेते हैं गाने में, तो भी ये नोटिस पहुंचा देते हैं। और इनके लोग जो इनसे जुड़े हुए हैं, अगर वो मर्डर कर रहे हैं, कुकर्म कर रहे हैं, बलात्कार कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं, उसके बावजूद भी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। लेकिन इस केस में एक बढ़िया बात ये हुई है कि कम से कम FIR दर्ज हो गई है। FIR दर्ज हो गई तो आज नहीं तो कल गिरफ्तार तो इनको करना पड़ेगा। या तो वहां की MP सरकार उसके केस को वापस ले सकती है, या फिर वो कोर्ट से क्वेस हो सकता है, और दोनों ही सूरतों में ये नामुमकिन है। अब इसको आज नहीं तो कल जरूर ये बचाएगा, कब तक बचाएगा? ये तो कोर्स ऑफ लॉ है। जब एक बार FIR हो गई तो उस पर कार्रवाई तो 100% होगी, कब तक रोकोगे आप? तो वो नामुमकिन है, रुकने वाली नहीं है, अरेस्ट तो इसको होना ही पड़ेगा।
लेकिन धीरेंद्र शास्त्री ने भी अपनी तरफ से जवाब दिया है कि हम ऐसे लोगों से मेरा कोई रिश्ता नहीं है, जैसी करनी वैसी भरनी।
देखो, ये तो सिर्फ कहने की बातें है ना। अभी तक तो कह रहा था मैं हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा, तुम मेरा साथ दो हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा, ये इसीलिए तो बनाना चाह रहे थे हिंदू राष्ट्र।
कि हिंदू राष्ट्र में तो ये गुंडागर्दी करेंगे, जैसे तालिबान वाले उन्होंने देखा ही गलत कर रहा है, पूछा नहीं गचा नहीं गोली मार दी। ये तो बाबा साहब के संविधान से रूल ऑफ लॉ है ना। यहाँ तो आपको अगर पुलिस है वो अरेस्ट करेगी, कोर्ट के सामने पेश करेगी, कोर्ट उस पर पूरा इन्वेस्टिगेशन करेगा, विवेचना करेगा, सबूत देखेगा, सब कुछ देखेगा, उसके बाद वो ऑर्डर करेगा। और अगर उसको लगता है प्रत्येक किसी उसको कि भाई मेरे खिलाफ ये ऑर्डर आया है, ये ठीक नहीं है, तो आगे हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, और यहाँ तक कि इस देश की राष्ट्रपति के पास भी अधिकार है। तो इसलिए आपको एक एक नागरिक को हमारा लॉ ये कहता है, भले ही 100 गुनहगार छूट जाएं मगर एक बेगुनाह को सजा नहीं मिलनी चाहिए। और ये हिंदू राष्ट्र क्या बोलता है कि जो तुम्हारी बात ना माने या जिससे तुम्हें नफरत है वहीं पे ठोक दो, वहीं गोली मार दो, वहीं उसको खत्म कर दो, वहीं कौड़े मारने लगो, वहीं पर उसको अपमानित कर दो, वहीं पे वो कर दो, वहां गुंडा कोई सुनवाई नहीं, कोई कोर्ट नहीं, कोई रामराज।
अरे सर, रामराज है हिंदू राष्ट्र का मतलब।
रामराज तो बहुत खतरनाक है भाई, हम भीमराज में ठीक हैं। हमारा जो भीमराज है ना, बाबा साहब का संविधान वाला कानून, भारत अर्थात इंडिया, हम यहाँ बिल्कुल ठीक हैं। रामराज में तो हमारे जो वो थे जो पढ़ाते थे हमें, हमारे शंभुक ऋषि, उसकी गर्दन काट दी जाती है।
शंभुक जी।
सिर्फ क्या कसूर था कि तुम या इस देश के आदिवासियों को पढ़ाते हो, मूल नागरिकों को पढ़ाते हो, शूद्रों को पढ़ाते हो। इस कसूर में, सिर्फ शिक्षा देने के कसूर में एक आदिवासी, एक शंभुक की गर्दन काट करके हत्या कर दी जाती है। तो हमें ऐसा रामराज नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। भीमराज में हम बिल्कुल ठीक हैं। भीमराज में हमारे न्याय, स्वतंत्रता और समानता और बंधुता देने की गारंटी हमारा महान भारत का संविधान देता है। तो जो इतनी बड़ी गारंटी दे रहा है कि हमें न्याय मिलने की गारंटी है, जो हमें कह रहा है कि तुम्हें बिल्कुल समान अवसर, समानता के अधिकारी है, जो तुम्हें कह रहा है कि स्वतंत्रता से तुम अपनी बात रख सकते हो, विचरण कर सकते हो पूरे देश में कहीं भी, पूरे देश में कहीं भी रह सकते हो, व्यापार कर सकते हो, नौकरी कर सकते हो, ये स्वतंत्रताएं हमारे पास हैं, वो देने की गारंटी देता है। जो कहता है कि आपसी भाईचारा, बंधुत्व के साथ हम रह सकते हैं, उसकी गारंटी देता है। तो ऐसे महान संविधान को छोड़ के हम ऐसे जो जाति भेद पे, वर्ण भेद पर, जो बिल्कुल शोषित पीड़ित, शोषण पीड़ित पे, मानव द्वारा मानव के शोषण पे आधारित उस मनुस्मृति वाले हिंदू राष्ट्र पे, रामराज पे जाएंगे? भैया माफ करना, हमें नहीं चाहिए। अगर ये बनेगा तो फिर हमारी लाश पे बनेगा। हम अपने जीते जी किसी हालत में कोई रामराज, कोई हिंदू राष्ट्र नहीं बनने देंगे।
सर, हरियाणा में जो हिंसा घटना हुई है उसके लिए क्या कहना चाहेंगे सर आप?
बहुत ही निंदनीय है, घोर निंदनीय है। पूरी दुनिया में उसकी निंदा हो रही है कि दो नौजवानों को सिर्फ इसलिए मार दिया गया कि उनको शक था कि ये गाय को लेकर के, पशुओं को लेकर के जा रहे हैं, और उनको पीट मार के, कितनी क्रूरता से पीट मार करके और उस गाड़ी में बांध करके जिंदा जला दिया। ये बिल्कुल पूरी मतलब अत्याचार की पराकाष्ठा है। पूरी तरह से मतलब मानवीय संवेदनाओं को पूरी तरह से मतलब वो कितना निर्दयी लोग होंगे जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया। भाई देखो, आज की तारीख में गौ हत्या पर एक कानून बन चुका है, पशु उसके ऊपर एक कानून बन गया है, तो आपकी क्या ड्यूटी है भाई? आपकी ड्यूटी है, अगर आपको लगता है कि कोई गैर कानूनी तरीके से गाय ले जा रहा है, पशु ले जा रहा है, तो आप उसको पकड़ के, पहली बात तो आपको पकड़ने का भी अधिकार नहीं है, आप उसका नंबर नोट करके पुलिस को 100 नंबर है, कहीं पर 102 नंबर है, कहीं 112 नंबर है, इलाके की पुलिस को आप इन्फॉर्म करें कि फला फला गाड़ी में हमें शक है कि कोई गैर कानूनी चीज हो रही है। पुलिस करेगी ना, पकड़ेगी और अपने आप पूछताछ करेगी, लाइसेंस है नहीं है, किसे उसमें लेके जा रहे हो, वो केस दर्ज कर करके जेल में डालेगी और कोर्ट उस पर देख करके न्याय सुनाएगा। तुम कौन होते हो न्याय करने वाले? ये इसी तरह का तो हिंदू राष्ट्र लाना चाहते हैं, इसी तरह का जिसमें दलितों को, माइनॉरिटी को, शूद्रों को ना बोलने का अधिकार है, ना जीने का अधिकार है, ना उनको पानी पीने का अधिकार है, ना शिक्षा का अधिकार है, कोई अधिकार नहीं, सिर्फ गुलाम गुलाम की तरह जिंदगी जीनी है। जैसे बोले, जैसे हमारे योगी जी बोल रहे हैं कल विधानसभा में कि मैं मिट्टी में मिला दूंगा, क्या पता नहीं कोई शब्द बोला कि मतलब ये एक चुने हुए मुख्यमंत्री को, डेमोक्रेसी में चुने हुए मुख्य, आप तलवार से लड़के थोड़ी मुख्यमंत्री बने हो, इस देश का वोट लेकर के आप डेमोक्रेटिक तरीके से भारत के संविधान के अनुसार आप वहां मुख्यमंत्री बने हो। आप कौन होते हो मिट्टी में मिलाने वाले? आप हो कौन? आप पुलिस हो, आप जज हो, आप हो कौन? आपकी कोई हैसियत नहीं है कि आप किसी को मिट्टी में मिला दें। आपका इतना भर काम है कि आप झूठे केस बना के जेल में तो डाल सकते हो, मगर न्यायालय हमारे बैठे हैं, न्यायालय न्याय करेंगे, वो देखेंगे कि इसको सजा मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए। आप हैं कौन जो किसी को कराएंगे? तो ये देखो गुंडेगर्दी वाली बात, ये है हिंदू राष्ट्र का इनका मॉडल, इसको ये ट्रेलर दिखा रहे हैं इस तरह की। तो समझना चाहिए हमारे लोगों को कि अभी तो जब है कि जब इस देश का संविधान जिंदा है, ये तो जब है कि जब ये चुन करके आए। अगर ये गुंडागर्दी से हिंदू राष्ट्र बना करके चले जाएंगे, हमारा वोट का अधिकार छीन करके जब ये सत्ता कैप्चर कर लेंगे, तो उसके बाद ये क्या नंगा नाच करेंगे, ये समझना चाहिए हर भारतीय को।
सिस्टम कितना लाचार है, जो अपराधी हैं उनके समर्थन में पंचायतें होती हैं, लोग आते हैं और पुलिस को धमकी दी जाती है, तो क्या सिस्टम बिल्कुल लाचार हो चला है?
नहीं, लाचार नहीं हो चुका है, लाचार कर दिया गया है, क्योंकि उसको ये जो पंचायतें हो रही हैं, इन पंचायतियों के खिलाफ जो दोषी हैं उनको बचाने की कोशिश करने के खिलाफ ये पंचायतें हो रही हैं, उनको सजा होनी चाहिए, उनके खिलाफ केस दर्ज होनी चाहिए। जैसे हमारी हाथरस की बेटी, मैं वहाँ गया था, वहाँ पर देखा कि वहाँ जो ठाकुर वो लड़के थे, उनके पक्ष में ठाकुर समाजों ने पंचायतें कर रहे हैं, दुनिया लड़ रही है उनके लिए, जिंदा उसको मार दिया दर्दनाक वो तरीके से, और उसको रात को 3 बजे उसकी बॉडी पुलिस ने जला दी, और उसको बचाने की कोशिश हो रही है पुलिस द्वारा, प्रशासन द्वारा, और वहाँ के लोग, महिलाएं उसको बदनाम कर रहे हैं उस मृतक लड़की को। तो ये तो एक गलत चलन चल गया ना इस देश में, गलत तरह का कि दोषियों के साथ खड़े होने का। अगर कोई पुलिस केस हुआ है, कुछ हुआ है, तो कोर्ट देखेगा, न्यायालय देखेगा। तुम लोग कौन होते हो? तुम लोग कौन होते हो पुलिस को धमकी देने वाले? तुम लोग कौन होते हो कि लोगों को जिंदा जलाने वाले या अपना अपना न्याय देने वाले? तुम कोई नहीं होते हो। तो इसलिए हमें इस अपने लोकतंत्र को, अपने संविधान को और अपने भीम राष्ट्र को बचाना होगा। नहीं तो ये अगर ये इनका हिंदू राष्ट्र और राम राज बन गया तो इसी तरह की गुंडागर्दी होगी। इसलिए हमें हर हालत में भारत के संविधान को बचाना ये हम जिम्मेदारी है।